Good morning students, welcome to your Hindi class. आज हिंदी में हम पाठ बारह पढ़ेंगे जिसका नाम है ईदगाह। ईदगाह एक ऐसे बच्चे की कहानी है जिसमें वह उसकी दादी की बहुत चिंता करता है और वह अपने बारे में नहीं सोचता है। तो आज मैं आपको ईदगाह पाठ पढ़ाने जा रही हूँ।
रमज़ान के पूरे तीस रोज़ों के बाद ईद आई है। ईदगाह जाने की तैयारियाँ हो रही है। सबसे ज़्यादा प्रसन्न है हामिद। हामिद बहुत ज़्यादा प्रसन्न था क्योंकि सभी ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे थे। वह चार पाँच साल का गरीब, सूरत, दुबला पतला लड़का है, जिसका बाप गत वर्ष हैजे की भेंट हो गया था। हामिद बहुत दुबला पतला और गरीब लड़का था, जिसका बाप गत वर्ष हैजे की भेंट चढ़ गया था, यानी कि उसके पिता की मृत्यु हो गई थी और माँ ना जाने क्यों पीली होती चली गई थी और वह भी एक दिन मर गई थी। अब हामिद अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और वह प्रसन्न है। हामिद हामिद के पैर में जूते नहीं हैं, सिर पे एक पुरानी पुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया है। वह बहुत हामिद की दादी अमीना बहुत ही गरीब थी। वह अपने पोते के लिए, हामिद के लिए कुछ भी नहीं खरीद सकती थी और उसकी जो टोपी थी वह भी बहुत काली पड़ चुकी थी। अमीना का दिल कचोट रहा था। अमीना का दिल बहुत दुख रहा था कि वह अपने हामिद के लिए कुछ भी नहीं ला सकती थी। गांव के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे थे और हामिद के तो पिता नहीं थे, वह किसके साथ जाता। हामिद का बाप अमीना के सिवा कौन है? हामिद का उसकी दादी अमीना के सिवा कौन है? अब तो उसके माँ बाप सब अमीना ही थे। उसे कैसे अकेले मेले में जाने देती? उसे मेले में अकेले जाने से अमीना बहुत डर रही थी कि वह मेले में कैसे जाएगा। नन्ही सी जान तीन कोस कैसे चलेगा, पैरों में छाले पड़ जाएंगे। हामिद के लिए कुछ नहीं है तो सिवाय सिवई बनाने के लिए दो पैसे का दूध तो चाहिए। तीन पैसे हामिद की जेब में, पाँच अमीना के बटुए में, यही तो बिसात है और ईद का त्यौहार। यानी कि हामिद के पास अकेले, एक तो नन्ही जान थी, वह हामिद को अकेले मेले में जाने नहीं देना चाहती थी और तीन कोस तक वह कैसे चलेगा, उसके पैरों में भी जूते भी नहीं थे, छाले पड़ जाते तो। और हामिद को देने के लिए अमीना के पास पैसे भी नहीं थे, उसके पास सिर्फ पाँच पैसे थे। तीन अगर वह हामिद को भी दे देती तो उसके पास सिर्फ दो पैसे बचते। तो बिसात है, यही बिसात है और ईद का त्यौहार। अब उसकी क्या हैसियत है, और यह ईद का त्यौहार आ गया था।
गाँव में, गाँव से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था। गाँव में मेला लगा था और अब उस मेले में हामिद भी जा रहा था। हामिद के पैरों में तो जैसे पर लग गए हों। हामिद इतना खुश था जैसे कि वह पैर लग, पर लग गए हों उसके तो पैरों में और वह बहुत खुशी खुशी जा रहा था। शहर का दामन भी आ गया। सड़क के दोनों ओर अमीरों के बगीचे हैं, पक्की चार दीवारी बनी हुई है, पेड़ों में आम और लीचियाँ भी लगी हुई है। शहर की तरफ आ गया था हामिद और आपको दिख रहा होगा इस चित्र में कि हामिद आपको मेले में दिखाई दे रहा है। यह पूरे मेले का दृश्य है। तो वह शहर के तरफ भी आ चुका था और उसे वहाँ का वातावरण बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा था। ईदगाह जाने वालों की टोलियाँ न जाने नजर आने लगी। एक से एक भड़कीले वस्त्र पहने हुए सहसा ईदगाह नजर आया। ऊपर इमली के घने वृक्षों की छाया, नीचे पक्का फर्श जिस पर जाजिम बिछा हुआ है। जाजिम का अर्थ होता है चटाई बिछी हुई थी। रोजगारों की पंक्तियों पंक्तियाँ एक के पीछे एक नजर न जाने कहाँ तक चली जा रही थी। रोजदार जो रोजा रखते हैं उनकी लाइन लगी हुई थी, तो ये लाइन बहुत ही बड़ी लगी हुई थी। पक्की जगत के नीचे तक न नए आने वाले आकार आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते। जो भी नया आता था वो पीछे की लाइन में आकर खड़ा हो जाता था। नमाज खत्म हो गई थी। लोग आपस में गले मिल रहे थे। आपको इस चित्र में दिख रहा होगा कि देखो सब आपस में गले मिल रहे हैं और यह ईदगाह का दृश्य है। तब मिठाई और खिलौनों की दुकानों पर धावा होता है। यह देखो हिडो हिंडोला है, एक पैसे देकर चढ़ जाओ। हामिद दूर खड़ा है, तीन ही पैसे तो उसके पास हैं। अपने कोष का एक तिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए वह नहीं दे सकता। उसने सोचा अगर ये हिंडोला होता है, एक प्रकार का हिंडोला जिसमें बैठकर हम घूम सकते हैं, उसको हिंडोला कहते हैं। सब चरखियों से उतरने लगते हैं। चरखियों से सब उतरने लगते हैं बच्चे, फिर वो हिंडोले में झूला झूल लेते हैं। उसके बाद तरह तरह के खिलौने हैं और मेले में तरह तरह के खिलौने भी दिखाई दे रहे थे। सिपाही और गुजरिया, राजा और वकील, भिश्ती, धोबिन और साधु, इन सब तरह के खिलौने थे। राजा, भिश्ती, वकील, साधु, धोबिन, सिपाही, इतने तरह तरह के वहाँ पर खिलौने मेले में दिख रहे थे। खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कंधे पर बंदूक रखे मोहसिन को भिश्ती पसंद आ गया था। फिर मोहसिन ने क्या करा, भिश्ती ले लिया था, उसको वह खिलौना पसंद आ गया था। कितना प्रस, प्रसन्न लग रहा है शायद कोई गीत गा रहा है। नूरे को वकील से प्रेम है। काला चोगा, नीचे सफ़ेद अचकन, अचकन के सामने की जेब में घड़ी, सुनहरी जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा लिए हुए है। यह सब दो पैसों, दो पैसे के खिलौने थे। यह सब दो पैसे के खिलौने थे और हामिद के पास तो सिर्फ तीन ही पैसे थे, इसलिए उसने ये सब लेने के लिए बार बार सोच रहा था कि वह क्या खरीदे। हामिद के पास कुल तीन पैसे हैं। इतने महंगे खिलौने कैसे लूँ? अगर वह दो पैसे के खिलौने ले लेता तो उसके पास तो बस एक पैसे ही बचता। तो वह सोच रहा था कि इतना महंगा खिलौना मैं कैसे लूँ? खिलौना कहीं हाथ से छूट पड़े तो वो तो चूर चूर हो जाएगा। अगर हाथ में से खिलौना मिट्टी का था, टूट जाता तो वह तो चूर चूर हो जाता। हामिद खिलौनों की निंदा करता है, मिट्टी के तो हैं, गिरे तो चकनाचूर हो जाए, लेकिन ललचाई हुई आंखों से खिलौने देख रहा था। अब वो क्या करता, फिर उसने इस तरह से बोल दिया कि मिट्टी के तो हैं, गिर जाएंगे तो टूट जाएंगे, इसलिए वह इस तरह से बोलने लग गया। खिलौनों के बाद मिठाइयाँ आती है। अब आगे जब वह चले तो वहाँ पर मिठाइयों की दुकान दिखी कि किसी ने रेवड़ियाँ ली, किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने सोहन हलवा, और सब मज़े से खा रहे थे। हामिद बिरादरी से पृथक था। पृथक का मतलब होता है अलग, बिरादरी का मतलब होता है अपने साथ जो झुंड रहता है उन सबसे वह अलग था। अभागे के पास तीन पैसे हैं। ललचाई आंखों से सबकी ओर देख रहा था। वह क्या करता, बेचारे उसके पास तो सिर्फ तीन पैसे ही थे, तो वह सबकी ओर ललचाई आंखों से देख रहा था, क्योंकि सब तो खरीद रहे थे और सब कुछ ना कुछ खा रहे थे। मिठाइयों के बाद कुछ दुकानें लोहे की चीज़ों की आई। लड़कों के लिए यहाँ कोई आकर्षक न था, यहाँ आकर्षण नहीं था। मिठाइयों के बाद लोहे की दुकानों का के सामानों की दुकान आ जाती है, तो लड़कों के लिए तो कुछ भी अच्छा नहीं था उसमें। वे आगे बढ़े, आगे बढ़ जाते हैं। हामिद लोहे की दुकान पर रुक जाता है। उसे ख्याल आया, दादी के पास चिमटा नहीं है। तवे से रोटियां उतारती है तो हाथ जल जाता है। अगर वह चिमटा ले जाकर दादी को दे दे तो वह कितनी प्रसन्न होगी। फिर उंगल, उनकी उंगलियां कभी नहीं जलेगी। उसने दुकानदार से पूछा, यह चिमटा कितने का है? छः पैसे लगेंगे। हामिद को जब लोहे की दुकान आती है तो उसको वहाँ पर अपनी दादी का ख्याल आता है कि दादी जब खाना बनाती है तो उनकी, उनके हाथ जल जाते हैं रोटियां बनाते वक्त। तो वह दुकानदार से पूछने लगता है कि यह चिमटा कितने का है, तो दुकानदार उसे छः पैसे का बताता है। हामिद ने कलेजे को मजबूत करके कहा, तीन पैसे लोगे? यह कहकर वह आगे बढ़ गया, क्योंकि उसे उम्मीद थी कि दुकानदार उसे डांटेगा, लेकिन दुकानदार ने उसे बुलाकर चिमटा दे दिया। हामिद ने उसे इस तरह कंधे पर रखा मानो बंदूक हो और शान से अकड़ता हुआ संगियों के साथ के पास आया। अपने वह दोस्तों के पास आता है, चिमटे को कंधे पर रखता हुआ जैसे कि वो कोई बंदूक हो।
मोहसिन ने हंसकर कहा, यह चिमटा क्यों लाया पगले, इससे क्या करेगा? हामिद ने चिमटे को ज़मीन पर पटक कर कहा, जरा अपना भिश्ती ज़मीन पर गिरा दो, सारी पसलियाँ चूर चूर हो जाए बच्चों की। तो हामिद चिमटे को ज़मीन पर पटकते हुए कहता है कि इसको देखो, ज़मीन पर भी पटक देंगे तो इसको कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर तुम्हारे इस भिश्ती को ज़मीन पर पटक देंगे तो यह टूटकर चकनाचूर हो जाएगा। महमूद बोला, यह चिमटा कोई खिलौना है? तो फिर महमूद बोलने लगता है कि क्या कोई खिलौना दिख रहा है क्या तुमको चिमटा? हामिद, खिलौना क्यों नहीं है, अभी कंधे पर रखा बंदूक हो गई, हाथ में लिया फकीरों का चिमटा हो गया। चाहूँ तो इसे मंजीरे का काम ले सकता हूँ, एक चिमटा जमा दूँ तो तुम लोगों के सारे खिलौनों की जान निकल जाए। मेरा बहादुर शेर है चिमटा। वह अपने चिमटे की तारीफ करने लगता है कि चिमटा मेरा क्या क्या नहीं कर सकता है। अब बालकों में दो दल हो गए थे, मोहसिन, महमूद, शम्मी और नूरे एक तरफ हैं, हामिद अकेला दूसरी तरफ है। हामिद ने कहा, अगर कोई शेर आ जाए तो मियाँ भिश्ती के छक्के छूट जाएंगे, मियाँ सिपाही मिट्टी की बंदूक छोड़कर भाग जाएं, वकील साहब की नानी मर जाए, मगर यह चिमटा, यह तो बहादुर है, यह तो रुस्तम हिंद लपक कर शेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा और उसकी आंखें निकाल देगा। वह अपने चिमटे की बहुत तारीफ़ें पे तारीफ़ें करे जा रहा था कि मेरा चिमटा से क्या क्या नहीं कर सकता है। विजेता को हराने वालों से जो सत्कार मिलता है, स्वाभाविक है वह हामिद को भी मिला। संधि की शर्तें तय होने लगी। मोहसिन ने कहा, जरा अपना चिमटा दो, हम भी देखें, तुम हमारा भिश्ती लेकर देखो। महमूद और नूरे ने भी अपने अपने खिलौने पेश किए। अब चिमटा बारी बारी से सबके हाथ में आया और उनके खिलौने बारी बारी से हामिद के हाथ में आए। कितने खूबसूरत खिलौने हैं। रास्ते में महमूद को भूख लगी। उसके बाप ने केले खाने को दिए। उसने केवल हामिद के साथ बांटकर खाए। जब रास्ते में महमूद को भूख लगी तो उसने केले लिए और उसने केले अपने मित्र हामिद के साथ बांटकर खाए थे। ग्यारह बजे सारे गांव में हलचल मच गई। मेले वाले आ गए। मोहसिन की छोटी बहन ने दौड़कर भिश्ती को उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के जो उछली तो मियाँ भिश्ती नीचे आ गिरे और सर, सर परलोक सिधार गए। सुरलोक यानी परलोक यानी कि मर गए थे। इस पर भाई बहन में मारपीट हुई और अम्मा ने दोनों को दो दो चांटे लगा दिए। तो मोहसिन का तो भिश्ती वहीं पर टुकड़े टुकड़े हो गया था। जैसे कि आपको इस चित्र में दिख रहा है, दोनों भाई बहन लड़ रहे हैं और उसका भिश्ती नीचे गिरा पड़ा है और वह टुकड़े टुकड़े हो गया था। नूरे का वकील ज़मीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता। दीवार में दो खूंटियाँ गाड़कर उस पर लकड़ी का एक पटारा, पटरा रखा गया। पटरे पर कागज़ का कालीन बिछाया गया। वकील साहब राजा भोज की तरह सिंहासन पर विराजे और नूरे ने उन्हें पंखा झलना शुरू कर दिया। मालूम नहीं पंखे की हवा से तो से या पंखे की चोट से वकील साहब स्वर्लोक से मृत्युलोक में आ पहुँचे। बड़े ज़ोर ज़ोर का मातम हुआ और वकील साहब की अस्थि घूरे पर डाल दी गई। फिर उसने क्या करा कि नूरे ने भी अपना जो वकील खरीदा था वह लिया और उसको इस तरह से बिठाया, आराम से कालीन वगैरह बिछाकर और उस पर हवा करने लग गया, जैसे बहुत बड़ा वकील साहब लेकर आ गया वो और उस पर हवा करी तो वो तो टुक नीचे गिर गया पंखे की हवा से और टुकड़े टुकड़े हो गया। महमूद के के सिपाही को चटपट चटचट गाँव का पहरा देने का चार्ज मिल गया। उसे एक टोकरी में बिठाया और महमूद उसे लेकर चक्कर लगाने लगा। महमूद ने क्या करा, अब अपना जो सिपाही खरीदा था उसको एक टोकरी में लिया और चक्कर लगाने लग गया उसको लेकर। उसके दोनों भाई सिपाही की तरह से सोने वाले जागते रहो पुकारने लगे और अपने भाइयों से ना उसके बोलने लग गए उनके दोनों भाई उसके कि सोते रहो और जागते रहो इस तरह से। महमूद को ठोकर लगी और सिपाही की टांग में विकार आ गया। अब महमूद उसको टोकरी में लेके चल रहा था तो एकदम उसको ठोकर लग जाती है, तो उस ठोकर लगते ही सिपाही नीचे गिर जाता है, तो वो उसकी एक टांग में विकार लग आ गया था। विकार मतलब टूट गई थी। तो उसकी टूटी टांग को जोड़ने के लिए गूलर का दूध लगाया गया। जैसे ही उसने उसे खड़ा किया गया उसकी टांग जवाब दे गई और उसकी दूसरी टांग में भी टूट गई। अब वह एक स्थान पर बैठकर पहरा देने लग गया। हामिद की आवाज़ सुनते ही अमीना दौड़ी और उसे गोद में उठाकर प्यार करने लगी। सहसा उसके हाथ में चिमटा देखकर वह चौंकी। अचानक, सहसा का अर्थ होता है अचानक, उसके हाथ में चिमटा देखकर वह चौंक गई थी कि ये चिमटा क्यों लेके आया, इस चिमटे का क्या काम है। तब अमीना बोलने लगती है, यह चिमटा कहाँ था, मैंने मोल लिया है। हामिद ने कहा कि मैंने मोल लिया है। कितने पैसे का है? तो अमीना पूछती है कितने पैसे का? तो हामिद बोलता है तीन पैसे दिए हैं। तो हामिद ने बताया कि यह मैंने तीन पैसे में खरीदा है। सारे मेले में तुझे और कोई चीज़ न मिली जो यह लोहे का चिमटा उठा लाया। अमीना उसको बोलने लगती है कि ये, ये क्या लेके आ गया तू चिमटा, और कोई खिलौना नहीं मिला तुझे लाने के लिए जो ये तू चिमटा उठा कर लेके आ गया है। हामिद ने अपराधी भाव से कहा, जैसे कोई उसने बहुत बड़ा अपराध कर लिया हो, इस तरह से वह बोलने लगता है।
तुम्हारी उंगलियां तवे में, तवे से जल जाती थी, इसलिए मैंने इसे लिया है। बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया। यह मुख स्नेह था। बच्चे में कितना त्याग, कितना सद्भाव और कितना विवेक था। दूसरों को खिलौना लेते हुए मिठाई खाते देखकर इसका मन कितना ललचाया होगा। यह अमीना उसकी दादी मन मन में सोच रही थी, हामिद की दादी, कि हामिद के मन में कितना विवेक था, शांति थी कि उसने ये सब चीज़ों को छोड़कर भी मेरे लिए चिमटा खरीद कर लाया है। कितना मन ललचाया होगा उसका कि मैं ये सब चीज़ें ले लूँ, लेकिन उसने फिर भी इन सब चीज़ों को छोड़कर वहाँ पर भी उसे अपनी बूढ़ी दादी की याद आती रही। अमीना का मन गदगद हो गया था और अमीना खुशी के कारण उसका मन बहुत खुश हो चुका था। गदगद का अर्थ होता है खुश होना। तो वह बहुत खुश हो गई थी अंदर से कि मेरा पोता अपनी दादी के लिए कितना सोच रहा था। तो इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से आपको हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें भी अपने बड़ों के लिए कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, हमेशा अपनी ही खुशी का ध्यान नहीं रखना चाहिए, जिस तरह से हामिद ने अपनी दादी के बारे में सोचा था। तो अभी इस वीडियो को आप अच्छे से और ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे। बाय।